फाड़ के फेक देंगे ये सम्विधान सिरफ एक किताब नहीं है ये सम्विधान हिंदुस्तान के गरीबों की आवाज है ये सम्विधान अम्बेटकर जी ने बनाया महत्मा गांदी ने बनाया जवाललाल नहरू ने बनाया और हिंदुस्तान के सब लोगों ने मिलकर ये सम्विधान बनाया है चाहे Reservation हो चाहे पब्लिक सेक्टर हो चाहे गरीबों के अधिकार हो धर्मिक अधिकार हो जो भी आपको मिले है वो इस सम्विधान से मिले है और अब B.J.P. चाहती है कि वो इस सम्विधान को वो खतम कर दें, मिटा दें 22-25 लोगों का वो राज चाते हैं अदानी जैसे अरब पती सारा का सारा काम नरेंदर मोदी जी इनके लिए करते हैं किसानों के काले कानून लाए मजदूनों के लिए कुछ नहीं किया छोटे वियापारियों के लिए कुछ नहीं किया बेरोजगारी फिलाई, महंगाई फिलाई नरेंदर मोदी जी ने सिरफ भाई को भाई से लड़ाया एक जात को दूसरी जात से एक धर्म को दूसरे धर्म से एक प्रदेश को एक भाशा को दूसरी भाशा से और पूरा का पूरा काम उन्होंने 22 लोगों के लिए किया है सारे के सारे एरपोर्ट, पोर्ट, इंफ्रस्ट्रक्चर, सोलर पावर, डिफेंस इंडस्ट्री जो भी था उन्होंने अदानी जी जैसे बड़े बड़े अरब पतियों को दिया अब सवाल उठता है कि कॉंग्रेस पार्टी की सरकार क्या करने जा रही है मैं अपने हर भाशन में कहता हूँ उन्होंने 22 लोगों को लाखों करोड रुपए दिये बाईयों और बेनों 22 अरब पतियों का नरेंद्र मोदी जी ने 16 लाख करोड रुपए माफ किया है 16 लाख करोड रुपए कितना होता है मैं आपको बताता हूँ यू पिये के समय हमने एक बार किसानों का कर्जा माफ किया था तक्रीबन 70 हजार करोड रुपए हमने किसानों का कर्जा माफ किया अगर आप वोही कर्जा माफी 24 साल के लिए हर साल करेंगे उतना पैसा नरेंदर मोदी जी ने 22 लोगों को दिया है किसानों ने कानूनी MSP मांगी नरेंदर मोदी जी भाषन में खुल कर कहते हैं कि कानूनी MSP नहीं दूँगा आप सही दाम मांगते हो नरेंदर मोदी सही दाम नहीं दिलवाते मार्किट में कोई भी प्रोडक्ट होता है उसका सही दाम मिलता है उस पे रेट लिखा होता है मगर जब किसान अपना माल बेशता है गन्ना बेशता है आलू बेशता है धान उसको कभी भी सही दाम नहीं मिलता किसानों के लिए हम तीन काम करने जा रहे हैं जैसे ही इंडिया गडबंदन की सरकार बनेगी पहला काम अगर वो अरबपतियों का करजा माफ करते हैं हम पंजाब के किसानों का हिंदुस्तान के किसानों का करजा माफ करने जा रहे हैं और भाईयों बेहनों किसानों हम एक बार नहीं माफ करेंगे हम सरकार में एक आयोग बनाएंगे उसका नाम होगा किसान कर्जा माफी आयोग और जब भी किसानों को कर्जा माफी की जरूरत होगी वो आयोग सरकार को रेप्रेजेंट करेगा सरकार को बताएगा और हम कर्जा माफ करेंगे एक बार अगर एक बार जरुरूरत पड़ी दो बार अगर दो बार पड़ी तीन बार अगर तीन बार पड़ी हमें कोई फरक नहीं पड़ता किसान देश की रिड़ की हड़ी है उसका प्रोटेक्शन होना चाहिए उसकी रक्षा होनी चाहिए हम किसान का कर्जा माफी करके आपको देगे दूसरा काम नरेंद्र मोधी जी ने असाफ कहा कि किसानों को कानूनी MSP नहीं दे जा सकती भाईयों और बहनों चुनाओ के बाद चार जून को इंडिया गटबंदन की सरकार आईगी और हम किसानों को पहली बार गैरंटी करके कानूनी मिनिमम सपोर्ट प्राइस देने जा रहे हैं तीसरा काम आप बीमा का पैसा देते हो नरेंद्र मोधी जी ने नई बीमा योजना चलाई सोला सोला businessmen को सोला कंपनियों को आपकी योजना का पूरा फाइदा मिलता है तुफान आता है आन्दी आती है आपका नुकसान होता है आप इन कंपनियों को email लिखते हो phone लगाते हो कोई जवाब नहीं आता आपको आपका compensation नहीं मिलता इसलिए हम इस scheme को बदलने जा रहे हैं किसान friendly scheme होगी और 30 दिन के अंदर आपको जो भी compensation बीमा का पैसा जो भी आपको मिलना चाहिए वो 30 दिन के अंदर हम आपको दिलवा दे यह तीसरी बात है भारत चोड़ो यात्रा में मैं 4000 किलोमीटर चला पंजाब से भी निकला और हजारों लोगों से मेरी बात हुई किसानों से मजदूरों से छोटे वियापारियों से बेरोजगार युवाओं से हमारा जो मैनिफेस्टो बना है वो कॉंग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो नहीं है वो हिंदूस्तान के किसानों की अवाज है मजदूरों की अवाज है बेरोजगार युवाओं की अवाज है उनकी अवाज भारत चोड़ो यात्रा में जो उन्होंने हमसे कहा और निया या सबसे पहले और सबसे एतिहासिक काम महा लक्ष्मी योजना नरेंद्र मोधी जी ने 22 अरब पती बनाए अब हम करोणों लाख पती बनाने जा रहे हैं कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूं हिंदुस्तान के गरीब परिवानों की लिस्ट बनेगी हर परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा और हर महीने उस महिला के बैंक अकाउंट में 8500 रुपे इंडिया की सरकार डाल देगा जुलाई में 5 जुलाई को काम शुरू होगा खटा खट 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 हर महीने हिंदुस्तान में करोडों परिवार जागेंगे नो बज़े सुबह अपने बैंक अकाउंट को चेक करेंगे उसमें महीने का 8500 रुपे सरकार आपको दी बाई और बेनों करोडों परिवारों को महीने का 8500 रुपे साल का 1 लाख रुपिया इंडिया की सरकार देने जा रही है किसानों की बात मैंने करी मजदूनों की बात करना चाहता हूँ मजदूनों को मनरेगा में नरेंद्र मोदी जी 250 रुपे देते हैं 5 जून इंडिया गटबंदन की सरकार मनरेगा में 400 रुपे मजदूनों को देने जा रही है और आशा और आंगनवानी में जो महिलाए काम करती है जो भी उनको आज मिलता है आप लोग उसको डबल कर दीजिए उनको हम दुगना पैसा आशा और आंगनवारी के महिलाओं को चार जून के बाद पाँ जून के बाद देने जा रहे है युवाओं के बात करना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी जी ने आपसे कहा कि हर साल दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा जूट बोला जी एस्टी नोट बंदी ये करके छोटे वी अपारियों को स्मॉल और मीडियम बिजनसेस को पंजाब के जो स्मॉल और मीडियम बिजनसेस जो पहले आपकी रीड की हड़ी हुआ करते थे मैनुफैक्चरिंग युनिट्स उन सब को नरेंद्र मोदी जी ने खतम किया मारा अदानी जी अंबानी जी को फाइदा पहुचाने के तो आज हालत ये है कि हिंदुस्तान के युवाँ को रोजगार नहीं मिल सकता तो हम इनके लिए दो तीन काम करने जा रहे हैं सबसे पहला और सबसे जरूरी काम ये नरेंद्र मोदी जो अगनिवीर योजना लाए हैं इसके हम खिलाफ हैं ये योजना जवानों पर आर्मी पर आकरमन है हिंदुस्तान के जवानों का ये अपमान कर रहे हैं अगनिवीर योजना के मादियम से ये दो शहीद बनाना चाहते हैं एक शहीद जो अमीर घर का बेटा होगा उसे पेंशन मिलेगी उसके परिवार की रक्षा होगी उसे शहीद का दर्जा मिलेगा और उसको पर्मनन्ट आर्मी में जगे मिलेगी और दूसरा शहीद जिसको ये अगनिवीर कहते हैं जवानों को इनोंने मजदूर बनाया उस शहीद को कहा जा रहा है तुम्हे छे महीने की ट्रेनिंग मिलेगी उसके बाद अगर तुम शहीद हुए तुम्हे ना कोई पेंशन मिलेगी ना कॉमपनसेशन मिलेगी ना शहीद का दर्जा मिलेगा ये अपमान है हिंदुस्तायन की सेना का देश वासियों पर अपमान है इस योजना को हम खतम करने जा रहे हैं अगनीवीर योजना को 4 जून को हम फाड़ कर कुड़े दान में फेक देंगे हम दो तरीके के शहीद नहीं चाहते शहीद होगा एक तरीके का होगा पेंशन मिलेगी परिवार की रक्षा होगी कंपनसेशन मिलेगी शहीद का दर्जा सब को मिलेगा शिरी राहूल गंदी शिरी राहूल गंदी दूसरा काम 30,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 नौकरी पक्की का अधिकार देनी जा रहे हैं। तो इस बार हम graduates के लिए एक नया अधिकार ला रहे हैं। पहली नौकरी पक्की। इसमें हिंदुस्तान के graduates, diploma holders, university और college के graduates को अधिकार मिलेगा। अगर हिंदुस्तान के किसी भी बेरोजगार graduate ने सरकार से एक साल की नौकरी मांगी। तो सरकार को एक साल की नौकरी देनी पड़ेगी, मना नहीं कर पाईगी। हम कानून बनाएंगे, बेहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी, 8500 रुपे महीने का खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट आपके bank account के अंदर जाएगा। हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को एक लाक रुपे साल का bank account में जाएगा। भाईयों और बेहनों इसके पीछे सोच है। BJP ने अरब पतियों को पैसा दिया। उन्होंने ये पैसा अमरीका में, जर्मनी में, इंग्लैंड में, दुबाई में खर्च किया। उधर इन्होंने इन्वेस्ट किया। इस पैसे से पंजाब की जनता को, हिंदुस्तान की जनता को कोई फाइदा नहीं मिला। अब हम आपके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डालने जा रहे हैं। ये पैसा आप शहरों में, गाउं में, हिंदुस्तान में खर्च करोगे, पंजाब में खर्च करोगे। जैसे ही आप ये पैसा खर्च करोगे, अलग-अलग चीजें खरीदोगे, शर्ट खरीदोगे, पैंट, मॉबाइल फोन, कैमरा, स्कूटर, मोटर साइकल, जैसे ही आप ये चीजें खरीदोगे, हिंदुस्तान की फैक्ट्रियां ये चीजें बनाना शुरू करेंगे। और उनी फैक्ट्रियों में हिंदुस्तान के युवाओं को एक बार फिर रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा। जो स्मॉल और मीटियम इंडिस्ट्रि है, उसके लिए हम बैंक का दर्वाजा खोलेंगे और जो आपको कैश इंजेक्शन मिल रहा है, इन दोनों चीज़ों के साथ हिंदुस्तान की अर्वे वस्ता एक बार फिर शुरू हो जाएगी, अरब पतियों की सरकार चली जाएगी और छोटे वियपारियों की, किसानों की, मजदूरों की सरकार आएगी और एक बार फिर देश में रोजगार पैदा होगा, ये हमारी सोच है, आकरी बार मैं कहना चाहता हूँ, और जो मैंने पहली बार यहाँ पंजाब में बहुत पहले कही थी, कि पंजाब में जो ड्रग की इशू है, वो आज भी है और वो बढ़ती जारी है, और सक्त कारवाई से इस इशू पर ड्रग्स पर एक्शन लेना चाहिए, फुल अथॉरिटी के साथ, अग्रेशन के साथ, पंजाब को ड्रग्स के खिलाफ लड़ना चाहिए, आप सब यहाँ आए, इसके लिए आपक करना चाहता हूँ, नमस्कार, जै हिंद, जै पंजाब, कोंग्रोस पार्टी, बहुन बहुती, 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 एक सेकंड, मुझे खतम करने दीजिए, यहाँ आईए राजा जी, देखो बहुती, आप मेसिज समझो, इसको आपने लोकसभा में पहुचाना है, ठीक है, यह आपका एसेट बनेगा, इसको लोकसभा में पहुचाना है, यह आपकी आवाज के लिए लड़ेगा, और यह लॉंग टर्म एसेट बनेगा आपका, तो बारी बहुती से इसको जिताना है, जिताओ होगे पक्ता शावाज धन्यवाद मैं हुण बेंती करूगा साधी जिला लुद्यानादी की मेटी लुद्यानादी ध्याती ते यारबन की मेटी मेजर सिंग भुलापोर और संधे तल्वार जी और स्वुद्याद मुच्ची लुद्यानादी लीडर्शिप नू के ओहो शिरी रावल गांदी जी नू सन्वानत करन नाल लाल सदार बलकॉर सिंग सिद्धू जी नूवी सन्वानत करन थोड़ा सार्यादा एथी और्ण ते